राजस्थान के डीडवाना जिले में सीकर जाने वाले स्टेट हाईवे पर सुपका गांव के नजदीक एक टेंपो अनियंत्रित होकर पलट गया, जिसमें सवार एक दर्जन से ज्यादा सवारियां घायल हो गईं। आपको बता दें कि टेंपो सेवा गांव से सवारियां भरकर डीडवाना आ रहा था। इसी दौरान सुपका गांव से निकलते ही टेंपो अचानक पलट गया। टेंपो के पलटने से सवार यात्रियों को टेंपो के नीचे दबने से चोटें आई हैं। वहीं बताया जा रहा है कि टेंपो पलटने के बाद पीछे से आ रहे वाहन चालकों ने सवारियों को टेंपो के नीचे से निकालकर डीडवाना के राजकीय बांगड़ जिला अस्पताल उपचार के लिए पहुंचाया, जहां एक घायल की गंभीर स्थिति को देखते हुए उसे रेफर किया गया। वहीं अन्य घायलों का प्राथमिक उपचार जारी है। डीडवाना से संवाददाता मोहम्मद साकिर की रिपोर्ट।